तो हम बात कर रहे हैं नाय ट्राफिक नियम कानून की जिसके लागू होने के बाद अब पॉलिशन सेंटर्स में अच्छी खासी भीर दिखाई दे रही है ऐसे ही कुछ लोगों से बात किये हमारे सेयोगी अभिशेक ने देखिए उनकी ये रिपोर्ट नया मोटर वहिकल एक्ट एक सितंबर से लागू किया गया है तब से दिल्ली की सडकों पर जो लोग गाडियों के साथ निकल रहे हैं उन्हें अपनी गाडी के तमाम दस्तावेजों को रेडी रखना होगा साथ ही ट्राफिक नियमों का भी पालन करना पड़ेगा नहीं तो का काफी महंगा उनको पड़ सकता है चलान की जो लिस्ट है वो काफी जादा है दुगने तिगने यहां तक की दस गुना चलान काटा जा रहा है अभी यहां पर देखे कि यह पल्यूशन जाच केंदर है पेट्रॉल पंपे मौजूद है और यहां पर टू विलर का साथ की बात की जाए तो 80 रुपए यहां पर साफतार पर आप यहां मेंशन किया गया है इसको देखते हुए जिन लोगों का पल्यूशन सर्टिफिकेट एक्सपायर हो चुका है वो लोग यहां पर आ करके अपने पल्यूशन सर्टिफिकेट गाड़ी का बनवा रहे हैं डीजल गाड़ियों की फोर्विलर की बात की जाए तो यह सौ रुपए यहां पर उसके लिस्ट बकाइदा लगाई गई है और जो यहां पर पल्यूशन सर्टिफिकेट दे रहे हैं सदस से अधिकारी लोग वो भी यहां पर मौके पर मौजूद हैं मैं अभी दो घंटे से खड़ा हूँ ठीक है पिछले चार पेटरोल फंबे देखके आया हूँ सब पर बहुत बड़ी लाइन लगी इस पर सबसे कम देखी क्योंकि यह कोने में चुपके से था आप चार गंटे से कहां से आ रहा है आप मैं अभी पास से ही आया हूँ चौर बाट के साइब आप कितनी देर से आप पर लाइन में लगे हैं करेबन पांच बज़े से गड़ा हूँ जी जी तो यहां पर जो पल्यूशन सर्टिफिकेट लिए किस तरह के डॉकुमेंट्स म डॉकुमेंट्स हैं यह आपको उरिजिनल फॉर्म में ही रखने होंगे यानि कि अगर आपने जेरोक्स कौपी फोटो स्टेट कराके रखी है तो उससे काम नहीं चलने वाला है तो आपको भारी भरकम चलान और पर्या वरण का अगर साथ देना है और चलान से बचना है तो आपको तमाम यह जो डॉकुमेंट्स हैं अपने गाड़ी का यह पल्यूशन सर्टिफिकेट भी बनवा करके रखना होगा जिससे कि आप ना सिर्फ चलान से बच सकें बलकि पर्या वरण को शुद्ध रखने में भी अपनी भूमी का निभा सकें वीडियो जनलिस्ट विका